मध्यप्रदेश में उच्चतर माध्यमिक शिक्षा चयन परीक्षा 2023 की नोटिफिकेशन जारी हो चुका है और हमने आप बच्चों से थ्री मंथ का चैलेंज लिया है, यानी कि तीन महीने के अंदर हम आपको पूरा का पूरा कोर्स कवर कराएंगे, वीडियो के साथ, नोट्स के साथ, टेस्ट सीरीज के साथ और साथ ही साथ आपको एक बार रिवाइज कराएंगे। तो इसके लिए आपको हमारी एप्लीकेशन Vishnu ECONOMICS SCHOOL पे जाना होगा और यहां से आप इस कोर्स को लॉगिन कर सकते हो। कुछ वीडियो को मैं ओपन भी रखूंगा। और ये हमारी एप्लीकेशन है Vishnu ECONOMICS SCHOOL, यहाँ पे आपको एमपी वाला जो कोर्स है वो आपको मिल जाएगा और इसके अंदर नोट्स भी हैं। देखिए, इससे आपको एक आइडिया लग जाएगा कि आपको क्या-क्या पढ़ना है, या हम कह सकते हैं कि हमने क्या-क्या पढ़ाया हुआ है, वो भी आपको आइडिया लग जाएगा। तो ये नोट्स है, कोर्स हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में, मैं आपको हिंदी में बता रहा हूं, आप चाहो तो इंग्लिश में भी इसको देख सकते हो, एक्सेस कर सकते हो। तो ये नोट्स है। अब इन नोट्स के अंदर हमने क्या-क्या कवर किया हुआ है, उसी से आपको आइडिया लगेगा कि इसके अंदर हमने क्या-क्या कवर किया हुआ है। तो देखिए, मैं आपको दिखा देता हूं, यहाँ पे ये हमने नोट्स यहाँ पे डाला हुआ है। तो इसके अंदर आपको सबसे पहले हमने बताया अर्थशास्त्र क्या है, अर्थशास्त्र की परिभाषा। अर्थशास्त्र की परिभाषा में सभी प्रकार की परिभाषाओं को हमने जोड़ा है। इसके अलावा वास्तविक और आदर्शात्मक अर्थशास्त्र में क्या अंतर है, ये भी आपको इसकी जानकारी होनी चाहिए। वास्तविक और आदर्शात्मक अर्थशास्त्र के अलावा स्थितिक और प्राभाविक अर्थशास्त्र क्या होता है, व्यष्टि और समष्टि अर्थशास्त्र में क्या अंतर है, इसके अलावा आर्थिक समस्याएं, इसके कारण क्या है, ये सब आपको पढ़ना पड़ेगा। केंद्रीय समस्या और इसके प्रकार कौन-कौन से, क्या उत्पादन किया जाए, कैसे उत्पादन किया जाए। इसके अलावा पीपीसी यानी कि उत्पादन संभावना वक्र क्या है, ये भी आपको पढ़ना है। तो ये डिटेल में हमने पढ़वाया हुआ है, मतलब ऐसा नहीं है कि कोई छोटा मोटा टॉपिक करा के स्किप कर दिया हो, डिटेल में समझाया हुआ है, एक एक चीज को डिटेल में समझाया हुआ है। इसके अलावा आर्थिक प्रणालियां कौन सी होती है, बाजार अर्थव्यवस्था, केंद्रीय योजनाबद्ध अर्थव्यवस्था क्या होती है, और अर्थशास्त्र की विधि में आगमन और निगमन विधि में क्या डिफरेंस है। इसके अलावा उपभोक्ता व्यवहार के सिद्धांत में हमने पढ़ाया हुआ है मांग का सिद्धांत और मांग की लोच। इसके अंदर आपको मांग क्या है, मांग की लोच क्या है, मांग के नियम, मांग के अपवाद, मांग के नियम के कारण मांग में विस्तार, मांग में वृद्धि, इसके अलावा मांग के प्रकार, ये सब कुछ आपको बच्चों कवर करना है। ठीक है, मांग की लोच के अंदर मांग की लोच तीन प्रकार की होती है, तीनों प्रकारों की मांग की लोच कवर करनी है, डायग्राम के थ्रू समझना है कंसेप्ट को। इसके अलावा मांग की लोच को प्रभावित करने वाले कौन-कौन से कारक होते हैं, हैंड रिटन नोट्स है और इसको नोट्स को भी आपको और कंपाइलिंग करके छोटा करना है, क्योंकि की नोट्स आपको बनाने हैं। बच्चों मैं आपको बार-बार बोलूंगा, एक बार आपको की नोट्स बनाने हैं। इन नोट्स के आपको यानी कि अगर ये मान लीजिए चालीस तीस पेज का नोट्स है तो इसको तीन पेज में कन्वर्ट करना है और वो तीन पेज को बार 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 रिवाइज करना है। यही तरीका है बच्चों एग्जाम क्वालिफाई करने का। ठीक है जी, तो ये सारे के सारे पॉइंट आपको कवर करने हैं। इसके अलावा मांग की लोच को मापने की विधियों में सारे प्रकार की विधियां हमने डिस्कस की हुई हैं। और इसके अलावा देखिए ये मांग की लोच की प्रतिस्थापन लोच भी हमने कवर किया हुआ है, मांग की प्रतिस्थापन लोच और मांग की कीमत लोच, आय लोच और तिरछी लोच में क्या संबंध है। इसके अलावा उपभोक्ता विश्लेषण में हमने उपयोगिता क्या होती है, सीमांत उपयोगिता, कुल उपयोगिता, इसके अलावा उपभोक्ता बचत क्या होती है, इसके अलावा पानी हीरा विरोधाभास, ये सब कवर किया हुआ है। इंडिफरेंस कर्व में सब कुछ कवर है बच्चों। इंडिफरेंस कर्व क्या है, इंडिफरेंस कर्व के अपवाद, कीमत रेखा, आय रेखा, प्रतिस्थापन, आय प्रभाव, प्रतिस्थापन प्रभाव को बांटना, ये सब कुछ आपको पढ़ना पड़ेगा। तो सिस्टमेटिकल तरीके से अगर आप पढ़ोगे तो आपका एग्जाम क्वालिफाई हो जाएगा, मैं ऐसा मान के चल रहा हूं। और आप एक एक करके धीरे धीरे देख सकते हो। इसमें सीमांत प्रतिस्थापन दर के बारे में डिस्कस किया है, उपभोक्ता संतुलन के बारे में डिस्कस किया हुआ है, यही आपको वीडियो के अंदर भी मिलेगा। और बल्कि वीडियो में कुछ चीजें ज्यादा भी है, हो सकता है कुछ चीजें एक्स्ट्रा हो। और इसके अपवाद कौन कौन से अपवाद होते हैं, किस किस तरीके का इंडिफरेंस कर्व हो सकता है, ब्लिस पॉइंट क्या होता है, ये सब के ऊपर हमने डिस्कस किया हुआ है। आय प्रभाव किस तरीके से हम कीमत रेखा निकालते हैं, प्रतिस्थापन प्रभाव किस तरीके से निकलता है, ठीक है जी। वीडियो देखिए, नोट्स बनाइए, और तरीका कुछ नहीं है बच्चों, जितने अच्छे आपके नोट्स होंगे, जितना आप प्रैक्टिस करोगे उतना ही आपके लिए बेटर रहेगा। घटिया वस्तु क्या होती है, इसके अलावा ये सब आपको कवर करना है। ओके बच्चों, तो ये सिस्टमेटिकल तरीके से नोट्स है। आप सिस्टमेटिकल तरीके से नोट्स हमारी एप्लीकेशन से भी डाउनलोड आप कर सकते हो अगर आप कोर्स को ज्वाइन करते हो। इसके अलावा कुछ नोट्स मैं आपको एप्लीकेशन पर डाल दूंगा, फ्री कंटेंट के रूप में आप एप्लीकेशन से डाउनलोड भी कर सकते हो। यूजीसी नेट का तो हमने ऑलरेडी कुछ चैप्टर डाले हुए। तो बच्चों ये सिस्टमेटिकल तरीके से सारी की सारी वीडियो हमने बनाई हुई है, और मैं उम्मीद करता हूं कि आप अगर इस कोर्स को ज्वाइन करते हो और इन नोट्स को पढ़ के, वीडियो को देखकर अपने की नोट्स बनाते हो और बार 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 उनकी नोट्स को रिवाइज करते हो, तो आपका एग्जाम जरूर क्वालिफाई होगा। अब आप एक हफ्ते तैयारी कीजिए पूरी की पूरी यूनिट वन की। अगर आप कोर्स ज्वाइन कर रहे हैं तो कोर्स से तैयारी कीजिए, अगर आपने कोर्स ज्वाइन नहीं किया है तो भी आप अपनी तैयारी कीजिए। टॉपिक सारे के सारे आपको यही कवर करने हैं। ऐसा ना हो कि आप केवल इलेवंथ और ट्वेल्थ की किताब से पढ़ लो और एग्जाम में फेल हो जाओ। एग्जाम में क्वालिफाई करने के लिए जरूरी है कि आपका जो लेवल हो वो pg लेवल पर रहे। आप जो भी बुक लें और चैप्टर यही लें, pg लेवल से लें। ये आप मेरी बात याद रखिएगा, कोई भी चीज आपको pg लेवल से नीचे नहीं पढ़नी है, यानी कि आपको एमए लेवल की तैयारी करनी है, सिलेबस ये लेना है, तैयारी एमए लेवल की करनी है। बस इतनी सी बात कह के मैं अपनी बात खत्म करता हूं। इस वीडियो में इतना ही। Thank you.